यदि आपको सब्जियों से भरपूर हल्का फुल्का सा नाश्ता खाना हो तो ये रेसिपी आपके बहुत काम आएगी, क्योंकि आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ ढेर सारी सब्जियों का इस्तेमाल करके बनाया हुआ एक ऐसा नाश्ता जिसे हम मिनटों में बना करके तैयार कर सकते हैं और भरपूर मात्रा में हमने इसमें सब्जियों का प्रयोग किया है, तो ये नाश्ता आपकी भूख को बढ़ा देगा। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की ये रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड के साथ। और यदि आप चैनल पे नए हो तो रेसिपी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये हेल्थी और टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चावलों का इस्तेमाल नहीं किया है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बेसिक सी चीज़ों का इस्तेमाल किया है जो हम सब के घर में होती है। यहाँ पर मैंने चावलों की जगह पोहा का इस्तेमाल किया है और इसे हम एक बर्तन में लेंगे। यहाँ पर मैंने इसे बनाने के लिए ये पेपर वाला पोहा, जो कि पतला वाला पोहा होता है, उसी का इस्तेमाल किया है, क्योंकि मेरे पास यही अवेलेबल था तो मैंने यही लिया है। इसकी जगह हम नॉर्मल पोहा या कोई सा भी पोहा ले सकते हैं। हम इस पोहे को डायरेक्ट ग्राइंडिंग जार में ना डालते हुए इसको पहले हम अच्छे से धो लेंगे और इसके बाद इसको गर्म हो या गुनगुने पानी में भिगा लेंगे। और भिगाने से क्या होता है कि पोहा सॉफ्ट रहेगा तो ये फाइन से इसका पेस्ट बनेगा। और यदि हम सूखा इसको ऐसे ग्राइंड करेंगे डायरेक्ट पानी या दही में डाल के तो ये दरदरा सा रहेगा, जो कि इस रेसिपी के लिए परफेक्ट नहीं होगा। और इसे भिगाने से इसका एक्स्ट्रा डस्ट भी हट जाएगा और ये अच्छे से भीग जाएगा, तो फाइन पेस्ट भी बन जाएगा इसका। और इस रेसिपी के लिए हमें फाइन पेस्ट का इस्तेमाल करना होगा। तो यहाँ पर मैंने पोहा को अच्छे से गर्म पानी से पहले धो लिया था, अब इसको भिगा लिया था। अब यहाँ पर चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। पोहा रख देते हैं। अब एक कप मैंने पोहा लिया था जिस कप से, उसी से मैं यहाँ पर ले रही हूँ सूजी। सूजी बारीक या मोटी कैसे भी चलेगी, हम इसको ग्राइंड करने वाले हैं। तो एक कप मैंने सूजी ली थी, एक कप पोहा, जिससे कप पोहा लिया था उसी से यहाँ पर सूजी भी। अब ये बड़ा वाला कप है और ये छोटा वाला। अब इससे हम छोटे वाले कप का इस्तेमाल करने हैं। दही लेंगे यहाँ पर। दही हमारे पास था, जब फ्रेश होगा तभी हम दही का इस्तेमाल करेंगे। और यदि दही तज्जी और खट्टी हो तो उसको भी ना लें, तो इसको इससे बेहतर रहेगा हम यहाँ पर पानी का ही इस्तेमाल करें। तो अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पर ये पोहा। पोहा जो हमने भिगा लिया था इसको मैंने, तो ये अच्छे से भीग चुका है। आगे हम ढेर सारी सब्जियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमें बॉन्डिंग चाहिए होगी सब्जियों के साथ, और पोहा दरदरा रहेगा तो बॉन्डिंग नहीं आ पाएगी, तो इसलिए हमने यहाँ पर पोहा को अच्छे से भिगाया था गर्म पानी में।
अब पोहा के साथ जाएगा यहाँ पर दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, ताज़ा और फ्रेश होगा। दही का बहुत ही अच्छा स्वाद भी आता है, साथ में टेस्ट और टेक्सचर भी आता है। तो डालेंगे इसमें दही। एक छोटा कप मैंने दही लिया है और इसको हम डाल देंगे। अब यहाँ पर ढक्कन लगा लेंगे और इसका फाइन सा एक पेस्ट बना लेंगे। जितना यहाँ पर पतला रहेगा इसका पेस्ट उतना यहाँ पर अच्छा रहेगा। और इसको ग्राइंड करते टाइम यदि पानी की आवश्यकता लगेगी तो थोड़ा सा एक से दो चम्मच के बराबर पानी डालना है और इसका पेस्ट जितना फाइन रहेगा इस रेसिपी के लिए परफेक्ट रहेगा। अब हम निकाल लेते हैं इसको एक बर्तन में। तो इसी तरीके का, और जो यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में होगा बाद में हम इसमें पानी डालेंगे और इसमें अच्छे से यहाँ पर साफ करके इसमें बैटर में मिला लेंगे। सूजी मोटी हो या बारीक हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर पोहा हमें बिल्कुल भी दरदरा नहीं चाहिए था। चावल का आटा भी यहाँ पर चलेगा। यदि हम चावल का आटे का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उससे भी यहाँ पर आसानी से रेसिपी बन जाती है। हम इसमें क्योंकि ढेर सारी सब्जियों का इस्तेमाल कर रहे हैं इसलिए हमें इसके लिए फाइन सा पेस्ट चाहिए। तो परफेक्ट यहाँ पर इसका बैटर बना है। और अब इसमें डालेंगे ढेर सारी सब्जियाँ। लेकिन ये सब्जियाँ तो मैंने कट कर ली है, लेकिन एक छोटा सा टिप्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये मैंने आलू लिया है और इसके मैंने धो के अच्छे से छिलके हटा लिए हैं। और भी हम क्या क्या कर सकते हैं आलू से, तो मैंने कद्दूकस लिया है। कद्दूकस का बीच वाले सांचे से यानी कि मीडियम साइज में हम इसके लच्छे निकालेंगे। और जैसे पानी में जाएगा इसका एक्स्ट्रा स्टार्च जो है पानी में निकल जाएगा और आलू बिल्कुल काला तो नहीं पड़ेगा। आलू में होता है ढेर सारा कार्बोहाइड्रेट, जो कि हमारी स्किन से लेकर हमारी हेयर से लेकर हमारे लिए तो बहुत ही लाभदायक होता है और किसी चीज़ के लिए भी। यदि आप इस तरीके से आलू के स्टार्च को फेंक देते हो तो ये आपके बहुत ही काम आने वाली टिप्स है। छोटी है लेकिन बहुत काम आने वाली है। हम एक से दो पानी से इसका स्टार्च निकाल देंगे और इसको फिर से पानी में डाल देंगे और जो इसका बचा हुआ स्टार्च रहेगा उसको हम बहुत ही अच्छे काम में लाने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं मेरे गमलों की तरफ। और यहाँ पर मैंने लगा रखे हैं छोटे मोटे से कोई पौधे और हम इनमें एक्स्ट्रा बिल्कुल भी कोई खाद नहीं डालते, बस सिंपल से अपने घर के जो छिलके होते हैं और इसे यहाँ पर बिल्कुल नहीं फेंकते, ऐसे मैं डालती हूँ। प्याज के छिलके हो या लहसुन के छिलके हो, ऐसे हम डालते हैं। यदि कीड़े लग जाते हैं तो थोड़ी सी दवाई डाल देते हैं बाहर से और बहुत अच्छा ग्रोथ करते हैं। तो ये थी एक छोटी मोटी सी टिप्स। अब चलते हैं यहाँ पर बैटर की तरफ। इसमें डालेंगे ढेर सारी सब्जियाँ। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे नमक। हमने अभी तक नमक का इस्तेमाल नहीं किया था और थोड़े से स्वीटनेस के लिए यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल करेंगे। अब जाएगा इसमें आलू के लच्छे।
इसका मैंने सारा स्टार्च हमने गमलों में डाल दिया था, तो साथ में मैंने यहाँ पर दो गाजर भी यहाँ पर घिस रखी थी, एक ही डालेंगे हम। और सब्जी की क्वांटिटी हम उसके हिसाब से डालेंगे जितना यहाँ पर हमने इसका बैटर बनाया है। एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज भी कट कर रखा है बारीक सा, साथ में आधी वाली शिमला मिर्च भी लेंगे यहाँ पर। सब्जी जितना हम इसमें डाल सकते हैं उतने बहुत ही अच्छी रहती है, और जितना आप लोग खाते नहीं हो उसको इसमें डाल लीजिएगा, पता भी नहीं चलता, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो प्याज की पत्तियाँ भी ली मैंने, और मैंने कुछ रेड चिल्ली ली थी उसको भी ऐसे ही कट कर लिया था। साथ में एक ग्रीन चिल्ली ली थी, इसका मैंने बीज हटा लिया था। कुछ पत्ते यहाँ पर धनिया के भी डाल देंगे, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ पर एक टमाटर लिया मैंने, इसका मैंने अंदर का पल्प पूरा निकाल लिया था, इसको हम रायता वगैरह में डाल देंगे। अब जो यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में लगा था उसका हम पानी अच्छे से यहाँ पर इसमें डाल देंगे पूरा साफ करके। अब बैटर भी थोड़ा सा पतला होगा। यदि हम, मैं यहाँ पर एक छोटी टिप्स और देना चाहती हूँ, यदि हमारे पास यहाँ पर लोहे का तवा होगा और हम इस तरीके के यहाँ पर ये नाश्ता बना रहे होंगे तो हमें इस बैटर को ज़्यादा पतला नहीं करना होगा। अब इसमें थोड़ा सा एक तड़का लगाना होगा। एक चम्मच के बराबर यहाँ पर तेल डालेंगे। मैंने तड़का पैन लिया है, तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसमें तो राई डालेंगे या फिर सरसों के कुछ दाने। यहाँ पर हमें गैस का फ्लेम लो टू मीडियम पे रखना है। राई अच्छे से चटक गई, अब जाएगा इसमें एक करी पत्ते, ये मैंने साबुती डाले हैं। और साथ में यहाँ पर मैं लूँगी एक चम्मच के बराबर ये तिल, वाइट वाले तिल हैं। राई अच्छे से चटक दी, साथ में ये तिल भी तड़कने लगे तो हम इसको यहाँ पर गैस को बंद कर देते हैं। अब इसको डायरेक्ट डालते हैं बैटर में, तो तुरंत यहाँ पर गैस बंद कर देंगे, नहीं तो ये अच्छे से चटक रहे हैं तिल के दाने भी। अब डायरेक्ट ले जाते हैं इसको यहाँ पर बैटर में। और तड़के पैन में सारे हमारे जो जितने भी तिल थे सारे चिपक गए। थोड़ा सा बैटर लेके अच्छे से इसको निकाल लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे, क्योंकि यहाँ पर वेजिटेबल में जितना होता है भरपूर मात्रा में पानी भी होता है, तो अपना पानी भी रिलीज करेंगे और तो हम इसमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। मुझे यहाँ पर इसी तरीके का बैटर चाहिए तो मैं इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, ऐसे हम बनाएंगे। तो बैटर हमारा बन के तैयार हो गया। अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर मैंने यहाँ पर तवा ले लिया है। तवा अच्छे से पहले गर्म करना है, उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर तेल ग्रीस कर लेंगे। तवा यहाँ पर अच्छा सा हॉट गर्म होना चाहिए। चेक करने के बाद हम इसमें डाल लेंगे बैटर जितना हमको यहाँ पर लगेगा, जितना आप फैलाना चाहते हैं पैनकेक की तरफ या सिंपल से रोटी की तरफ। पतला यहाँ पर जितना भी पतला या मोटा जितना हम रखना चाहते हैं उसके हिसाब से बन जाता है आसानी से।
और गैस का फ्लेम हमने लो टू मीडियम पे रखना है। पहले हमने हाई पे रखना है, उसके बाद यहाँ पर जो गर्म हो जाएगा हम यहाँ पर बैटर फैला लेंगे तो उसके बाद लो टू मीडियम पे कर दीजिएगा। और थोड़ा सा इसमें ढक्कन लगा देंगे और गैस कर देते हैं कम। ढक्कन लगाने से ये होता है कि एक तो ये जल्दी पक जाता है और थोड़ी देर बाद हम इसको देखेंगे तो ये अच्छे से एक तरफ से अच्छे से यहाँ पर ये सेट हो चुका है। तो थोड़ा सा तेल ग्रीस कर लेंगे और दूसरी तरफ हम इसको पलटा लेंगे। पहले किसी चाकू की सहायता से या फिर थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, आसानी से पलट जाते हैं, इनको बिल्कुल भी यहाँ पर दिक्कत नहीं होती है। इसका बैटर जितना बारीक और पतला फाइन होगा उतना यहाँ पर ये फ्लफी बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो ऐसे हम सारे बना लेंगे। यहाँ पर तवा गर्म ही है, हम दूसरा भी बनाने के लिए यहाँ पर रख देते हैं। सेम तरीके से हमें यहाँ पर बैटर फैलाना है। अब मैं यहाँ पर ज़्यादा बड़ा यहाँ पर नहीं रखना चाहती, थोड़े छोटे ही रखेंगे। और यहाँ पर वेजिटेबल भी ओवर कुक नहीं करने हैं, बस बैटर पक जाए और ढक्कन लगा लेंगे दोनों तरफ से। ऐसे सेम तरीके से हम सारे यहाँ पर जितना भी हमारा नाश्ता ऐसे सेक लेंगे। हल्का से यहाँ पर ऑयल ग्रीस करके बस बहुत ही कम तेल में खूब सारा यहाँ पर वेजिटेबल्स के साथ ये नाश्ता बहुत झटपट बन के तैयार होता है। यदि आप सुबह बना रहे हो ब्रेकफास्ट में रेसिपी तो सबसे बेस्ट रहेगा। बच्चों के टिफिन से लेकर पूरे परिवार के लिए बहुत ही अच्छा हेल्थी नाश्ता भी है और खूब सारी ढेर सारी यहाँ पर वेजिटेबल भी है और जल्दी बनने वाला नाश्ता भी है। यदि आपके पास डोसा वाला तवा है तो और भी अच्छा है और सिंपल से मेरी तरह तवा है उस तरह से आप इस तरीके से बना सकते हो। और यदि आपके पास किसी भी तरीके का यहाँ पर नॉन स्टिक पैन है आप उसमें बहुत ही आसानी से बिल्कुल जीरो ऑयल में बना सकते हो। ढक्कन लगाने से इवनली हीट होता है जो कि बहुत जल्दी कुक हो जाता है, कोई भी खाना हो। तो यहाँ पर हमारी सारी वेजिटेबल वाला नाश्ता बन के तैयार हो गया है। चटनी के साथ या चाय के साथ ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, बच्चों के टिफिन से लेकर पूरे परिवार के लिए। पूरा यहाँ पर हमने नाश्ता बना लिया, बहुत झटपट बन के तैयार होता है। आशा करती हूँ आज की ये रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.